Hello friends, welcome to recap 10M। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक एडवेंचर fantasy movie को, जिसका नाम है Jack the giant slayer. Movie की शुरुआत होती है एक पुरानी कहानी से, जिस जमाने में राजा एरिक का राज था। कुछ पादरी ने ऐसे बीज बनाए जिससे वो बहुत ही विशाल पेड़ उगा सकते थे, और पादरी ने ये बीज इसलिए बनाए थे कि वो इन पर चढ़कर ऊपर जन्नत में जा सकें, और पेड़ों के उगते ही वो उनके ऊपर चढ़कर ऊपर जाने लगे। ऊपर चढ़ने के बाद इनको एक ऐसी दुनिया मिली जहाँ पर जाइंट्स यानी विशाल दानव रहते थे। जाइंट्स इन्हें देखकर समझ गए कि ये तो इंसान हैं। उन्होंने इन पादरी को मार दिया और इन पादरी को मारने के साथ साथ इन्हें नीचे आने का रास्ता भी मिल गया और इन पेड़ों की हेल्प से जाइंट्स नीचे धरती पर आ गए। इसके बाद इन्होंने धरती पर आकर कत्लेआम मचा दिया और इंसानों को मारकर खाने लगे। और इसी बीच सिपाहियों ने एक जाइंट्स को मार दिया और इसे मारकर पादरी ने इसका दिल निकाल लिया और दिल निकालने के बाद उसके दिल पर जादू कर दिया और इससे एक जादुई ताज बना लिया। जब राजा ये पहनकर इन जाइंट्स के सामने गए तो सभी जाइंट्स ने राजा के आगे अपने घुटने टेक दिए और उनके गुलाम बन गए। इसके बाद राजा ने उन्हें वापस उनकी दुनिया में जाने का आदेश दे दिया। फिर इनके जाने के बाद राजा ने उस पेड़ को कटवा दिया और उन बीजों को अपने साथ महफूज जगह रख लिया। काफी समय तक ये बीज राजा के पास ही रहे। कुछ टाइम बाद राजा की मौत हो जाती है और उनके साथ इन बीजों और इस जादुई ताज को भी दफना दिया जाता है। पर किसे पता था कि ये बच्चे Jack और प्रिंसेस जो अपने बचपन में ये कहानी सुन रहे हैं, ये एक दिन सच हो जाएगी। इसके 10 साल बाद हम Jack को देखते हैं जो अब बड़ा हो गया है, जो अपने अंकल के कहने पर शहर में घोड़ा बेचने जा रहा है। शहर आने के बाद ये एक ड्रामा देखता है। यहाँ भेष बदलकर प्रिंसेस भी आई थी, पर कुछ लोग प्रिंसेस के साथ जबरदस्ती करने लगते हैं। Jack ये देखकर इन्हें रोकने की कोशिश करता है, पर ये Jack को एक जोरदार पंच मारकर उसे नीचे गिरा देते हैं और जब Jack खड़ा होता है तो ये सब नीचे झुक जाते हैं। ये Jack की वजह से नहीं बल्कि बाहर प्रिंसेस के सिपाहियों को देखकर झुकते हैं और अब सबको पता चल जाता है ये कोई आम लड़की नहीं बल्कि प्रिंसेस है। फिर प्रिंसेस यहाँ से चली जाती है। इसके बाद हम महल में Roderick को दिखाया जाता है, जिसके साथ राजा प्रिंसेस की शादी करना चाहते हैं, लेकिन प्रिंसेस इसको बिल्कुल भी पसंद नहीं करती। जब ये लाइब्रेरी में जाता है तो देखता है सब कुछ बिखरा पड़ा है। चेक करने पे इसे पता चलता है कि बीज गायब हैं, पर गमले में अभी भी राजा का वो जादुई ताज मौजूद है। वो सिपाहियों को फौरन आदेश देता है कि महल की सभी दरवाजे बंद कर दिए जाएं, जिसने भी बीज चुराए हैं वो बच के जाने न पाए। इधर Jack को भी घोड़े का कोई खरीदार अभी तक नहीं मिला। तभी एक पादरी Jack को बुलाता है और Jack से कहता है कि मैं तुम्हारा घोड़ा खरीदना चाहता हूँ, लेकिन मेरे पास पैसे नहीं हैं, पर घोड़े के बदले मैं तुम्हें ये कीमती बीज दे सकता हूँ। पर Jack कहता है कि मैं इन बीजों का क्या करूँगा, मुझे पैसे चाहिए। फिर पादरी उसे एक आदमी का एड्रेस बताता है और कहता है कि ये बीज उसे दे देना, वो तुम्हें इन बीजों के बदले पैसे दे देगा।
आखिरकार Jack मान जाता है। फिर पादरी कहता है कि ये बीज जादुई हैं, ध्यान रखना ये पानी के संपर्क में नहीं आने चाहिए। इसके बाद Jack घर आता है, लेकिन इसके अंकल इस पर गुस्सा करते हैं और वो इसे बहुत सुनाते हैं, कहते हैं कि वो तुम्हें बेवकूफ बनाकर चला गया और ये बीज फेंक कर चले जाते हैं। इसके बाद Jack इन बीजों को उठाता है, लेकिन एक बीज नीचे गिर जाता है और बाहर बारिश बहुत तेज हो रही है। प्रिंसेस भी महल से भाग जाती है क्योंकि ये Roderick से शादी नहीं करना चाहती। Jack प्रिंसेस को अपने घर के अंदर ले आता है। ये दोनों बातें करने लगते हैं। इसी बीच बारिश का पानी बीज के पास आने लगता है और फिर इस बीज से एक बहुत ही विशाल पेड़ उगने लगता है और साथ ही ये उस घर को अपने साथ ऊपर ले जाने लगता है। प्रिंसेस घर में ही फंस जाती है और Jack नीचे गिर जाता है। सुबह जब प्रिंसेस के पिता यानी राजा जब वहाँ आते हैं तो वो देखते हैं कि एक बहुत ही विशाल पेड़ वहाँ पर ऊपर आसमान में जा रहा है। उसके बाद Jack उन्हें सब कुछ बता देता है, जिस पर राजा अपने सिपाहियों को प्रिंसेस को वापस लाने का आदेश देते हैं। तभी Roderick और Jack भी ऊपर जाने के लिए कहते हैं और सिपाही उन दोनों को भी अपने साथ ले जाने लगते हैं, लेकिन Roderick के इरादे कुछ और ही हैं, इसलिए ये रस्सी को काटकर कुछ सिपाहियों को नीचे गिरा देता है और फाइनली ये सब ऊपर पहुंच जाते हैं। लेकिन Roderick Jack को धमकाता है और कहता है कि मैं जानता हूँ कि वो बीज तुम्हारे पास हैं, तो चुपचाप मुझे वो बीज दे दो। फिर Jack उसे वो बीज दे देता है, पर वो एक बीज छिपाकर अपने पास रख लेता है और ये लोग प्रिंसेस को ढूंढने के लिए दो ग्रुप बनाते हैं। कुछ देर बाद हम देखते हैं कि जिस ग्रुप में Jack था उनके सामने जाइंट्स आ जाते हैं और वो जाइंट्स दो सिपाहियों को उठाकर ले जाते हैं। इसके बाद Jack उसका पीछा करता है इस उम्मीद में कि जहां ये जा रहा है वहां प्रिंसेस भी होगी। इधर हम Roderick को देखते हैं जो धोखे से एक सिपाही को नीचे फेंक देता है। तभी पीछे से एक जाइंट Roderick के साथी को उठाकर खा जाता है। दूसरा जाइंट Roderick के पीछे से आता है। वो जैसे ही Roderick के पास आता है तो Roderick वही जादुई ताज निकाल लेता है, जिसे देखकर जाइंट उसके आगे झुक जाता है। ये वही ताज है जो जाइंट्स के दिल से बनाया गया था। इसके बाद Roderick जाइंट के लीडर के पास पहुंचता है और उसे झुकाकर उसके थ्रोन पर आ जाता है। सभी जाइंट्स Roderick के गुलाम बन जाते हैं। इसके बाद एक जाइंट किचन में एक सिपाही का केक बना रहा होता है। वहीं प्रिंसेस भी कैद होती है। तभी वहां Jack आ जाता है। Jack उसे छुड़ाने की कोशिश करता है, तभी वो जाइंट प्रिंसेस को उठा लेता है और प्रिंसेस को मारने ही वाला होता है। तभी पीछे से एक चाकू लेकर Jack उस जाइंट के पीछे कूद जाता है। चाकू लगने से जाइंट्स घबराकर दीवार से टकरा जाता है, जिससे चाकू अंदर घुसने पर उसकी मौत हो जाती है। इसके बाद ये तीनों वहां से भाग जाते हैं और उस पेड़ के पास जाते हैं जहां से ये नीचे आए थे। पर यहाँ पर एक जाइंट सो रहा होता है। उसे वहां से हटाने के लिए ये मधुमक्खी का छत्ता उसके हेलमेट में डाल देते हैं, जिससे हड़बड़ाकर जाइंट्स नीचे गिर जाता है। इस जाइंट को देखकर राजा फौरन समझ जाते हैं कि जाइंट्स नीचे आने की कोशिश कर रहे हैं, इसीलिए ये तुरंत पेड़ को काटने के आदेश दे देते हैं। इधर सिपाही Jack और प्रिंसेस को नीचे जाने के लिए कहता है क्योंकि ये यहाँ रुककर Roderick के इरादे जानना चाहता है और उसके साथ ही उसे रोकना भी चाहता है। इसके बाद ये नीचे आ रहे होते हैं और इधर Roderick भी जाइंट्स के साथ नीचे आने की तैयारी कर रहा होता है क्योंकि ये जाइंट्स की हेल्प से धरती पर राज करना चाहता है। पर अचानक वो सिपाही Roderick पर अटैक कर देता है और उसे मार देता है और वो जादुई ताज एक जाइंट उठाकर अपनी उंगली में पहन लेता है और सारे जाइंट्स अब इसके गुलाम बन जाते हैं। इधर Jack और प्रिंसेस नीचे उतर रहे होते हैं, पर राजा के कहने पर सिपाही पेड़ को काट देते हैं। Jack और प्रिंसेस मरते मरते बचते हैं। वो सिपाही भी पेड़ पर कूदकर वहाँ से निकल जाता है। अब जाइंट्स के पास नीचे जाने का कोई रास्ता नहीं है, पर तभी उन जाइंट किंग को वो बीज की थैली मिल जाती है और वो उन्हें पानी में डाल देते हैं, जिससे वो विशाल पेड़ उगने लगते हैं। बाकी जाइंट्स उन पेड़ों का रुख धरती की तरफ कर देते हैं, जिससे जाइंट नीचे आने लगते हैं। इधर इस सबसे अनजान राजा को अपनी बेटी भी मिल जाती है और राजा Jack का शुक्रिया अदा करते हैं। Jack वापस जाते टाइम उन पेड़ों को देख लेता है, जिसे देखकर Jack फौरन राजा को बताने के लिए जाता है और वो चिल्लाते हुए कहता है कि जाइंट्स आ रहे हैं। इतने में वो जाइंट्स वहाँ आ जाते हैं और वहाँ सबको मारना शुरू कर देते हैं। अब राजा और उसके सिपाही महल में जाकर ही बच सकते हैं। जाइंट्स राजा और उसकी फैमिली के खून के प्यासे हैं, क्योंकि ये उसी खानदान के हैं जिसने उनको वापस ऊपर भेजा और ये किसी न किसी तरह महल पहुंच जाते हैं, पर Jack पीछे रह जाता है। Jack अपना घोड़ा कुदाकर पुल तक पहुंच जाता है, लेकिन इसके पीछे से जाइंट्स भी पुल को पकड़ लेता है। सिपाही जल्दी उस पर तीर से अटैक करके उसे पानी में गिरा देते हैं। तेल होने की वजह से पानी में भी आग लगने लगती है। अब ऊपर आने का कोई रास्ता नहीं बचा, तो इसलिए जाइंट्स नीचे कोई और रास्ता ढूंढने लगते हैं, पर दरवाजा अभी भी बंद नहीं हो रहा क्योंकि जाइंट्स भी इसे रस्सियों से खींच रहे होते हैं। दूसरे जाइंट्स जलते हुए पेड़ महल के अंदर फेंक रहे थे। अब राजा भी समझ चुके थे कि अब इन्हें ज्यादा देर तक नहीं रोक पाएंगे। राजा प्रिंसेस से कहते हैं कि महल के कमरे में एक खुफिया रास्ता है, वहाँ जाकर तुम्हें एक मशाल मिलेगी, तुम जाकर उसे जला देना, जिससे सबको पता चल जाएगा कि हम सब खतरे में हैं। Jack और प्रिंसेस महल में चले जाते हैं, लेकिन वहाँ इन्हें जमीन के नीचे से कुछ आता हुआ महसूस होता है। ये दोनों ये देखकर छिप जाते हैं। फिर जमीन के नीचे से वही जाइंट निकल कर आता है जो पानी में गिरा था। इस जाइंट को इनकी स्मेल आने लगती है और ये इन दोनों को ढूंढ लेता है। ये दोनों भागने की कोशिश करते हैं, पर किंग जाइंट्स प्रिंसेस को पकड़ लेता है। Jack उसे बचाने की कोशिश करता है, पर ये Jack को भी पकड़ लेता है और ये उसे खाने वाला होता है, पर तभी Jack वो बीज निकालता है और किंग जाइंट के मुंह में डाल देता है। इसके बाद वो बीज जाइंट के पेट में ही उगना शुरू हो जाता है और उसकी बॉडी चीरता हुआ ऊपर बढ़ने लगता है। जाइंट के भी टुकड़े हो जाते हैं और Jack के पास उसका हाथ उड़कर आता है जिसमें वो ताज है। इधर राजा के सिपाही अपनी पूरी ताकत से दरवाजा बंद करने की कोशिश करते हैं और जाइंट्स भी इन पर लगातार जलते हुए पेड़ फेंक रहे होते हैं। सैनिक भी उनका मुकाबला करते हुए उन पर बड़े बड़े तीरों से हमला करते हैं, पर जाइंट्स उनकी तीर मशीन्स पर हमला करके उन्हें भी तोड़ देते हैं और फिर दरवाजा भी खोल लेते हैं और अब जाइंट्स किसी भी वक्त अंदर आ सकते हैं। फाइनली वो अंदर आ ही जाते हैं और जाइंट्स इन पर अटैक करने ही वाले होते हैं, पर तभी महल की दीवारों को चीरता हुआ वो पेड़ बाहर आने लगता है और जाइंट्स को कुछ महसूस होने लगता है और वो सभी अपने घुटनों पर झुक जाते हैं। जब ये लोग पीछे मुड़कर देखते हैं तो Jack उस जादुई ताज के साथ खड़ा होता है।
और फिर ये उस ताज को पहन लेता है और ये सब Jack के गुलाम बन जाते हैं और फिर Jack भी उन्हें वापस जाने का आदेश दे देता है। इसके बाद उन पेड़ों को कटवा दिया जाता है। Jack और प्रिंसेस की भी शादी हो जाती है और वो अपने बच्चों को भी यही स्टोरी सुना रहे होते हैं। बच्चे पूछते हैं कि वो ताज कहाँ है। Jack बताता है कि उस ताज का रूप बदलकर उसे म्यूजियम में रख दिया गया, जहाँ किसी को भी उस ताज की सच्चाई नहीं पता। और इसी के साथ मूवी की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।